राम राम दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं फ़िश करी। फ़िश करी आज हम बनाने वाले हैं अपने चैनल पे और आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो दोस्तों, लाला जी कहीं गए हुए हैं, जैसे कि मैं पिछला वीडियो में भी आप देखें। और देखिए, हम रहू फ़िश करी बनाएँगे आज। रहू फ़िश हम धो लिए हैं, धो के एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक डाल के हम अच्छा से मैरिनेट कर रहे हैं। ये एक के जी रहू फ़िश है। तो अच्छा से मैरिनेट करके इसे 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे, हल्दी और नमक। अगर इस तरीके से आप बनाते हैं दोस्तों तो बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगा खाने में। तो लाला जी भी बनाते हैं फ़िश करी और अभी नहीं है वो तो मैं बना रही हूँ। तो देखिए हम लहसुन ले लिए हैं एक गांठ और धनिया ले लिए हैं, साबुत धनिया, एक चम्मच, दो छोटा चम्मच सरसों और एक छोटा चम्मच जीरा और लाल मिर्च जितना तीखा आप खाते हो। टमाटर एक ले लें, सिलबट्टे पे हम मसाला को पीस लेते हैं। देखिए, सारे मसाला को हम सिलबट्टा पे पीसेंगे। आप चाहें तो मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं। अगर आप मसाला को फ्रेश पीस के डालते हैं ना फ़िश करी में तो बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। नहीं तो पता है आजकल लोग क्या कर रहे हैं कि रेडीमेड आ रहा है मसाला, वही डाल देते हैं। उससे टेस्ट में फ़र्क पड़ता है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा। तेल हम कढ़ाई में गरम कर लिए हैं और उसमें हम अपना फ़िश डाल के फ्राई कर रहे हैं। फ़िश को हमें बिल्कुल करारा करके उसके बाद निकालना है। जैसे ही हमारा फ़िश करारा हो जाएगा, दोनों साइड से हम निकाल के रखते जाएँगे। तो ये हम घर पे ही बना रहे हैं दोस्तों, और आप सभी को कैसा लग रहा है ये फ़िश करी का रेसिपी बताते रहिएगा कमेंट बॉक्स में। और बहुत जल्द लाला जी आ जाएँगे। लाला जी अभी गांव गए हुए हैं और गांव में उनको कुछ काम आ गया इसलिए गए हैं, तो बहुत जल्द वो अपना चैनल खुद ही संभालेंगे। तो देखिए दोस्तों, Mere hath ka swad चैनल पे लाला जी का हाथ से ही रेसिपी आएगा, आपको मिलेगा देखने को। और लाला जी बहुत ही अच्छा खाना बनाते हैं, आप सभी को पता ही है कि लाला जी ढाबा चलाते हैं और बहुत ही बेहतरीन खाना बनाते हैं। तो देखिए सारा फ़िश को हमें फ्राई करके निकाल लेना है सरसों का तेल में। सरसों का तेल में ही आप बनाइएगा दोस्तों, सरसों का तेल में ना एक अलग सा टेस्ट आता है। तो तेल देखिए इतना सा बच गया है, बाकी तेल तो मछली को तलने में लग गया है। इसमें हम राई डाल दिए हैं, यानी कि सरसों या राई कोई भी चीज़ डाल सकते हैं आप। और जो मसाला हम पीस के रेडी किए हैं सभी मसाला को डाल दिए हैं। अगर आप मछली में प्याज खाते हो तो जैसे कि हम राई डाले थे ना तड़का में, वहीं पे आप एक प्याज को छोटे छोटे पीस काट के और भून सकते हैं। तो हमारे घर में दोस्तों मछली में प्याज खाना हमें ही नहीं पसंद। बाकी तो लाला जी तो खा ही लेते हैं, हमें नहीं पसंद है तो हमें मज़ा नहीं आता है। उस तरीके से थोड़ा सा ना वो स्पाइसी कहते हैं ना, स्पाइसी नहीं आता है, थोड़ा सा मिठास आ जाता है मछली में। तो मछली में हमें बिना प्याज वाला ही मछली अच्छा लगता है, लहसुन के साथ। खूब सारा लहसुन और मसाला जैसे ही हमारा खूब बढ़िया लाल भून जाएगा ना, बिल्कुल तेल छोड़ देगा तो हम पानी डाल देंगे जितना आपको करी बनाना हो। तो देखिए यहीं पे हम स्वाद अनुसार नमक डाल दिए हैं दोस्तों। और नमक डालने के बाद जितना भी हम फ़िश फ्राई किए हैं सभी को डाल लेंगे। अगर आपको सूखा खाना है तो दो चार बचा भी लीजिएगा, ये सीक्रेट बात है, मैं बचा लेती हूँ हर बार और बाद में मैं खाती हूँ, बहुत ही अच्छा लगता है हमें। और देखिए बाकी मछली को हम डाल दिए हैं। और अब हमें इसे मीडियम फ्लेम पे, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो लो फ्लेम पे पकाएँ, यानी कि लो फ्लेम पे आप पकाइएगा ना तो बिल्कुल दम जैसा पकेगा मछली। तो देखिए हम इसे लो फ्लेम पे ही पकाए हैं दोस्तों। और लो फ्लेम पर बनने के बाद में ये जो मछली है इस तरीके से बन के तैयार हो गया है और थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तब मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। फ़िश करी आप कभी भी खाएं, हल्का सा ठंडा फ़िश करी खाएंगे ना बहुत ही मज़ा आएगा। वो तो आपने चॉइस है दोस्तों, बहुत से लोग गरम गरम खाते हैं, बहुत से लोग ठंडा खाते हैं, लेकिन हमें हल्का सा गर्म होता है जब भी अच्छा लगता है। आप लोगों को कैसा लगता है, हल्का गर्म अच्छा लगता है कि ठंडा फ़िश करी अच्छा लगता है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो अगर आपको हमारा नया चैनल नहीं पता है, जैसे कि मैं रोज़ाना खाना तो हमारा पुराना चैनल है और एक हमारा चैनल है अनीता जी का किचन। अनीता जी के किचन पे आपको गांव का वीडियो मिलेगा, चूल्हे पे बनाते हुए खाना मैं मिलूँगी, तो आप वो भी चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। और गांव से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो इसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं दोस्तों, बाय बाय अगली वीडियो में।